नमस्कार, मैं विपिन Bansal, Vastu कंसल्टेंट, हमेशा की तरह आज फिर एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। आज का जो विषय है वो है घर के अंदर धन दौलत आने के साधन कैसे बनते हैं, किस दिशा से घर के अंदर धन दौलत आने के रास्ते बनते हैं और क्या-क्या कारण बनते हैं जिसकी वजह से घर के अंदर धन दौलत आने के रास्ते कम हो जाते हैं या बंद हो जाते हैं, इस विषय पर चर्चा करेंगे। नॉर्थ यानी उत्तर दिशा। उत्तर दिशा हमेशा घर के अंदर धन दौलत आने के रास्ते बनाती है। आपके यहाँ घर के अंदर नॉर्थ की दिशा में, उत्तर की दिशा में स्टोर बना हुआ है तो आपके यहाँ धन दौलत आने के रास्ते कम होंगे। आपको लगता है कि आपके यहाँ धन दौलत आने के रास्ते कम है तो आप अपने उत्तर की दिशा के अंदर जो स्टोर बना हुआ है वहाँ से सारा सामान हटाएं। उस सारे सामान को अपने घर के साउथ की दीवार के साथ या वेस्ट की दीवार के साथ या साउथ वेस्ट के भाग में रखेंगे तो आपके यहाँ धन दौलत आने के रास्ते बन जाएंगे। इसी के साथ साथ आपने एक काम और करना है, जब आप अपने स्टोर को खाली करेंगे तो वहाँ पर जो स्टोर का फर्श है उसकी धुलाई दिन में एक बार, दो बार, तीन बार जरूर करनी है। आपको लगता है कि धुलाई नहीं कर सकते तो वहाँ पर कम से कम तीन बार पानी का छिड़काव जरूर करना है। ऐसा करने से आपके यहाँ लगातार धन दौलत आने के रास्ते बने रहेंगे। इसी के साथ यदि आपके यहाँ नॉर्थ का भाग खुला है, उसमें लॉन बनाया हुआ है, वहाँ पर बहुत सारे गमले रखे हुए हैं, तो आपने करना क्या है, नॉर्थ के भाग से जितने भी गमले रखे हैं सारे गमलों को वहाँ से हटाकर अपने घर के साउथ के भाग में साउथ की दीवार के साथ रखें। ऐसा करेंगे तो भी आपके यहाँ धन दौलत आने के रास्ते जरूर बन जाएंगे। आपने नॉर्थ के भाग की अच्छे तरीके से क्लीनिंग करनी है, सफाई करनी है। इसी के साथ साथ बहुत सारे घर ऐसे भी देखने को मिलते हैं जिसमें नॉर्थ के भाग में पानी का अंडरग्राउंड टैंक तो बना हुआ होता है लेकिन उसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करते, या तो उसको ड्राई करके छोड़ देते हैं या उसमें पानी भरा हुआ होता है तो ध्यान भी नहीं देते। ऐसी जगह धन दौलत आने के रास्ते कम होते हैं। ऐसे में आपने करना क्या है, आपने अपने पानी के टैंक की अच्छे तरीके से सफाई करानी है और ताज़े पानी से टैंक को भरवाना है और उस पानी का इस्तेमाल आपने रूटीन में करना है। अगर आप वहाँ से जो पानी का टैंक है उसमें पानी का सर्कुलेशन लगातार बनता रहेगा, पानी आता रहेगा और निकलता रहेगा, तो आपके यहाँ धन दौलत आने के साधन बढ़ जाएंगे। इसी के साथ साथ बहुत सारे घर ऐसे भी देखने को मिलते हैं जहाँ पर पानी का अंडरग्राउंड टैंक नहीं बना सकते और ना ही समर्सिबल की व्यवस्था है। तो ऐसे में यदि आप अपने नॉर्थ के भाग में उत्तर की दिशा में पानी का नल लगा देते हैं तो आपके यहाँ धन दौलत आने के रास्ते बन जाएंगे। उस नल का जितना ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे उतने ही पैसे आने के साधन बने रहेंगे। आपको लगता है कि आप अपने नॉर्थ के भाग में पानी का अंडरग्राउंड टैंक बना सकते हैं या समर्सिबल लगवा सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। यदि ना तो पानी का नल लग सकता है आपके यहाँ, ना समर्सिबल लग सकता है और ना ही पानी का अंडरग्राउंड टैंक बना सकते हैं, तो ऐसे में आपको करना क्या है, जो आपके घर का नॉर्थ का भाग है उसमें वहाँ के फर्श पर आपको कम से कम 3 बार पानी का छिड़काव जरूर करना है। यदि आप हर रोज़ ये काम कर लेते हैं तो आपके यहाँ पैसे आने के साधन बन जाएंगे। चाहे आपकी अपनी जॉब में प्रमोशन हो या आपके व्यापार में बढ़ोतरी हो या आप जॉब की तलाश कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपकी जॉब भी लग जाएगी। इसके लिए आपको नॉर्थ के भाग की क्लीनिंग करनी है, यहाँ पर पानी की व्यवस्था करनी है या पानी का छिड़काव जरूर करना है। ये काम कर लेते हैं तो आपके यहाँ धन दौलत आने के रास्ते जरूर बने रहेंगे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।